कृष्णं वंदे जगद्गुरुं। मेरे प्रिय स्वजनों, आज मैं संस्कृत दिवस को लेकर कुछ कहना चाह रहा हूँ। यद्यपि संस्कृत दिवस आज से सप्ताह बाद और श्रावणी के दिवस पर है। श्रावणी तो यहाँ आश्रम ने विचार किया है कि आज से लेकर और श्रावणी तक निरंतर यह संस्कृत दिवस के रूप में ही सप्ताह लिया जाए, तो यह प्रारंभ दिवस है। मैं इस विषय पर आपको कुछ कहना चाहूँगा। श्रावणी संबंधी चर्चा श्रावणी वाले दिवस ही होगी। यह श्रावणी हमारा अच्छा पर्व माना जाता है और हम वर्षों से इस पर रक्षाबंधन आदि, ब्राह्मणों का श्रावणी कर्म आदि करते आए हैं। ये कुछ दिनों से इसमें संस्कृत दिवस मनाया जाने लगा। श्रावणी के साथ संस्कृत दिवस का क्या संबंध है, क्या नहीं है, क्यों इस दिन संस्कृत दिवस रखा गया है, ये सारा उनका विचार है जिन्होंने सोच समझ करके उस दिन इस विषय को रखा होगा। मैं केवल संस्कृत दिवस इतनी सी बात को लेकर के कहना चाहूँगा कि क्या हमारे देश में संस्कृत दिवस आवश्यक है और संस्कृत दिवस से हम जो कुछ चाह रहे हैं हमें मिल जाएगा? अरे माता पिता चले जाते हैं, साल में हम उनका एक दिवस रख लेते हैं श्राद्ध के रूप में। हमारे यहाँ तो खैर दो बार आ जाता है, पर आज भी प्रणाम किया, फादर्स डे, मदर्स डे, हैं, ये इस हिसाब से साल में एक बार आ जाए। चलो, जिन्होंने हमें जन्म दिया, पाला पोसा, जिनकी वजह से हमें सब कुछ मिला है, उनको हम कम से कम साल में एक बार तो याद कर लें, क्योंकि वो हमारे सामने रहे ही नहीं इसलिए। तो क्या हम मान लें कि संस्कृत नहीं रही है, इसलिए साल में एक बार याद कर लें? और क्या साल में एक बार याद करके हम संस्कृत की जो विराट देन है, आज से दस हज़ार वर्षों पूर्व से हमें लगातार मिल रही है, क्या उसकी कृतज्ञता हो जाएगी? क्या हम अपने दायित्व के प्रति, कर्तव्य के प्रति, अपने पूर्वजों की दी हुई सौगात की रक्षा के प्रति अपने कर्म को पूरा कर चुके हैं, ये प्रमाणित कर सकेंगे? और क्या उसका प्रमाणित करने का लाभ हमें मिलेगा? अगर ये विचार करते हैं तो मुझे लगता है कि उसे कुछ नहीं होना। क्यों? देखिए, हम चिरकाल से भगवान राम को याद करते हैं। राम का जीवन हमें जिससे प्राप्त होता है वो महर्षि विश्वामित्र वाल्मीकि का ग्रंथ है, रामायण ये ग्रंथ संस्कृत में है, खैर संस्कृत भाषा में है, हम उसे पढ़ते करते हैं, सब कुछ करते हैं, पूजा पाठ की दृष्टि से में रख लेते हैं, साल में कभी नवरात्रि की दृष्टि के साथ या वर्षिक मासिक पारायण, ऐसे नाना प्रकार के पारायण भी कर लेते हैं। पर जब वहाँ से उठते हैं और उनसे उस विषय में कुछ पूछा जाए तो उन्हें कुछ बोझ नहीं रहता। उसका सबसे बड़ा प्रमाण यह है कि किसी भी व्यक्ति से और भारत में प्रश्न कीजिए राम कब हुए, सीधा त्रेता युग उसके साथ जुड़ा हुआ। वाल्मीकि रामायण में भगवान राम का समय प्रत्यक्ष रूप में नहीं, पर जिस प्रकार से मुनि ने अपने ग्रंथ की रचना की है उससे स्पष्ट हो जाता है कि वो द्वापर युग में हुए थे। और वर्षों से जिस रामायण को हम संस्कृतज्ञ होने के नाते पढ़ते लिखते समझते जा रहे हैं, उसके सत्य को हम नहीं पकड़ पाए तो वर्ष में एक दिन सरस्वती क्या नाम संस्कृत दिवस रख करके हम अपनी संस्कृति के किस किस पहलू को कहाँ तक पकड़ेंगे। एक दूसरा और उदाहरण लीजिए, सब जानते हैं आबाल वृद्ध कि भगवान राम को चौदह वर्ष का वनवास हुआ था और उन्हें वनवास के लिए उसी दिन निकलना पड़ा जिस दिन उनका राज्य तिलक होना था, और राज्य तिलक उनका जन्म के दिन होना था। उनका जन्म है चैत्र शुक्ला नवमी और पुनर्वसु नक्षत्र। तो दशरथ ने उनके जन्मदिन को ही उनका अभिषेक का दिन मान करके ये कार्यक्रम निश्चित किया था। दुर्भाग्यवश ऐसी स्थिति नहीं आई और उनको उसी दिन वन में जाना पड़ा। जब चौदह वर्ष बाद वो वापस आते हैं तो निश्चित है इस चैत्र शुक्ला नवमी के आसपास की तिथि और नक्षत्र होना चाहिए था। पर हम कहाँ मनाते हैं? हम रावण के वध को मानते हैं विजयादशमी को, और दीपावली को मानते हैं राम का अयोध्या में आने का प्रकाश। कहाँ चैत्र शुक्ला नवमी और कहाँ ये कार्तिक की दीपावली, कहीं साथ भी बैठते हैं। और हम रामायण का रोज़ पाठ करते हैं और संस्कृत जानते हैं, पर जब संस्कृत नहीं जानेंगे वो फिर इस प्रकार के गलत अनुवाद पढ़ेंगे, और गलत अनुवाद पढ़ेंगे तो ये जो गलतियाँ फैली हैं वो नहीं। इससे भी बढ़कर एक भयंकर बात है जो याद रखने लायक है। भगवान राम के सहायकों में जो वानर वर्ग था उसके तीन भाग थे। एक था गोलांगुल अथवा गोपुच्छ, दूसरा था ऋक्ष और तीसरा था वानर। संस्कृत में ऋक्ष शब्द के कई अर्थ होते हैं। एक अर्थ है नक्षत्र तारागण, दूसरा अर्थ है रोज नाम का एक पशु जिसको संस्कृत में ऋष्य भी बोलते हैं, ऋक्ष भी बोल देते हैं। तीसरा संस्कृत में अर्थ है इसका भालू।
अब हम लोगों ने वो ऋषि अर्थ भी भुला दिया, नक्षत्र अर्थ भी भुला दिया, और वानरों का एक वर्ग ऋक्ष है ये भी भुला दिया, और सीधा ऋक्ष शब्द को रीछ के अर्थ में लेकर के और जाम्बवान को हमने भालू बना दिया। सारे भारतवर्ष के कोने कोने में ये बात प्रचलित है कि जाम्बवान भालू थे। वाल्मीकि रामायण पढ़े, स्पष्ट होगा कि वो वानर थे। जब इतना रात दिन होने पर भी इतने लोग मिलकर के भी इस छोटी मोटी त्रुटियों को हम नहीं सुधार पा रहे हैं और चली जा रही चली जा रही है, ऐसी स्थिति में एक दिवस में संस्कृत रख कर के आप क्या प्राप्त कर लेंगे? संस्कृत दिवस बस इतना ही कि संस्कृत की हमारी भाषा थी जहाँ मर गई, हा? संस्कृत मर गई ऐसा कहने भी आपको बुरा लगता है, पर जानते हैं आप लोग भाषा का अर्थ क्या होता है? भाषा वो जो रात दिन व्यवहार में आ गए, और रात दिन व्यवहार में संस्कृत आ नहीं रही है, और जब रात दिन व्यवहार में संस्कृत आ नहीं रही है तो हम हमारे उस प्राचीन खजाने को सुरक्षित रखने के लिए हमें अतिरिक्त श्रम करना ही पड़ेगा कि अगर आम व्यक्ति तक हम संस्कृत नहीं पहुंचा सकें तो भी आम समझदार, आम पढ़ा लिखा व्यक्ति संस्कृत की प्रक्रिया से और संस्कृत की महत्ता से कुछ परिचित हो जाए और हमारी प्राचीन संस्कृति, हमारी सभ्यता, हमारा साहित्य और हमारा प्राचीन जीवन का इतिहास, इन सब चीज़ों को बहुत अच्छे ढंग से जान सके। इसलिए संस्कृत की अनिवार्यता है। इस अनिवार्यता को हमने इस युग में भुला दिया। तो एक बात तो ये, दूसरी जो भूल की चर्चा चल रही है तो यह भी एक भूल मान लीजिए कि संस्कृत किसी भाषा का नाम ही नहीं है। सारी दुनिया संस्कृत संस्कृत कर रही है क्योंकि हम लोग संस्कृत कह रहे हैं इसलिए, और हमारी इस भाषा का नाम संस्कृत है। मैंने प्राचीन वांग्मय को देखा है, मुझे इसका कहीं संस्कृत नाम नहीं मिला। क्या ये आप लोगों के लिए आश्चर्य की बात नहीं है? आश्चर्य की बात भी हो सकती है और नहीं मानने की बात भी हो सकती है। तो नहीं मानने वाली बात के तो मैंने आपको दो तीन उदाहरण दे दिए कि रामायण के रचयिता वाल्मीकि द्वापरी बोलते हैं, हम त्रेता मानने जा रहे हैं। रामायण हमारी साक्षी में उसे ठीक कर सकती है। राम वापस आते हैं और उसी नवमी को ही उनका अभिषेक होता है, यही रामायण कह रही है। आज हम दशहरे को, इसको क्या नाम, दीपावली को उनसे दूर कर सकते हैं। तो जिस प्रकार से उन चीज़ को सहज दूर कर सकते हैं जानकर, इसी प्रकार से हम इसको भी समझ कर ठीक कर सकते हैं। पर यहाँ वाल्मीकि रामायण जैसा सुपुष्ट प्रमाण हमारे सामने नहीं है, इसलिए मुझे अपने संपूर्ण वांग्मय को एक बार अपनी दृष्टि से देखना पड़ेगा। और देखना ये पड़ेगा कि मैं पूछता हूँ इन लोगों से जो अपनी भाषा को संस्कृत नाम दे रहे हैं उनसे कि क्या आपको प्राचीन ग्रंथों के संस्कृत नाम मिला?
सोचिए आप, अगर प्राचीन ग्रंथ हम वेद को थोड़ी देर के लिए भूल जाएं, जो आम आदमी का विषय नहीं है, पर हमारे इतिहास की जो दो महान पुस्तकें हैं और तीसरी को सहायता करने वाला एक पुस्तकों का वर्ग है पुराण, तो पहला ग्रंथ है वाल्मीकि रामायण, दूसरा ग्रंथ है महाभारत और तीसरा ग्रंथ है ये पुराण। तो वाल्मीकि रामायण, महाभारत और पुराण हमारे दस हजार वर्ष से ऊपर तक के समय का इतिहास दे रहे हैं। इनमें अगर कहीं संस्कृत नाम नहीं है तो अब संस्कृत नाम कहाँ मिलेगा? कुछ लोग अपने बचपन से ये कह देते हैं, नहीं वाल्मीकि रामायण में संस्कृत नाम है, कहाँ है? कि देखिए, हनुमान जब लंका में जाते हैं और सीता को इधर उधर चारों तरफ से ढूंढ लेते हैं और ढूंढते ढूंढते उन्हें जिस समय वो अशोक वन में मिल जाती है, उस समय वो अपने आप को प्रकट करके सीता से बातचीत करना चाहते थे कि दुर्भाग्यवश रावण आ जाता है। रावण सीता को धमकियां दे दिया करके जैसे तैसे यह समझा करके तुम्हें मेरी पत्नी बनना ही है, और चला जाता है। अब सीता को इस समय हनुमान बातचीत करना बिल्कुल उचित समझते हैं, क्योंकि वो अपने आप को असहाय पा करके और एक भयंकर जीवन जी रही है। ऐसी स्थिति में उनके सामने प्रश्न पैदा हुआ कि मैं सीता के सामने कौन सी भाषा बोलूं। वहाँ हनुमान के शब्द हैं ये जो भगवान वाल्मीकि ने रामायण में दिए हैं। यदि वाचम प्रदास्यामि द्विजातिरिव संस्कृताम रावणम मन्यमाना माम सीता भीता हरिष्यति। इसका श्लोक का अर्थ मुझे करना ही पड़ेगा आपके सामने, अन्यथा आप पकड़ नहीं पाएंगे इस बात को। हनुमान कह रहे हैं, यदि वाचम प्रदास्यामि, मैं सीता को अपनी बात कहूँगा, किस तरह की भाषा बोलकर कि द्विजातिरिव संस्कृताम भाषाम, जैसे द्विजाति वर्ग ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य आदि जो हैं वो संस्कृत भाषा संस्कार युक्त जिस भाषा को बोला करते हैं उसी संस्कार युक्त भाषा को मैं भी बोलूँगा। तो क्या होगा फिर कि रावणम मन्यमाना माम, मुझे रावण समझ करके, माम मुझे रावणम रावण मन्यमाना मानती हुई सीता भीता भविष्यति, एकदम से मैं डर जाएगी, करे दुष्ट इतनी देर तो मुझे अपने साक्षात रूप से परेशान कर रहा था, अब दूसरी परेशानी इस रूप में आकर करने लगा, बात मत सुनो।
तो निश्चित रूप से मुझे सोचना पड़ेगा, मुझे इस रावण द्वारा बोली जाने वाली इस प्रकार के संस्कारित भाषा में बात नहीं करनी है। तो फिर किसमें बात करनी है? तो मुझे उसी जनसाधारण के बीच में, मनुष्यों के बीच में चलने वाली भाषा से बातचीत करनी है। तो अब आप बोलिए, यहाँ कहाँ संस्कृत का नाम है? रावण जिस भाषा को बोलना, बोल के गया था और हनुमान जिसकी चर्चा कर रहे हैं, वो उसको संस्कृत भाषा नहीं करें, संस्कारित भाषा, संस्कृताम भाषाम। संस्कृत शब्द विशेषण हो गया, भाषा शब्द स्त्रीलिंग है, इधर संस्कृत भी स्त्रीलिंग हुआ है। तो और उसका अर्थ है संस्कार संपन्न भाषा। इसका मतलब इस कहने का दूसरा अर्थ एक और निकलता, भाषा ऐसी भी संस्कार संपन्न नहीं होती है। हम कहते होती है, बिल्कुल होती है। कौन सी भाषा? प्राकृत। कौन सी भाषा है? प्राकृत। उसमें कोई संस्कार नहीं है। आप ये कैसे कह सकते हैं? तो देखिए, इस विषय पर तो मुझे विचार करने में आपको बहुत अधिक समय देना पड़ेगा और इसी गंभीर विषय को समझने के लिए हमारे पास इतना समय नहीं कि हम अपने मूल विषय को छोड़कर इस पर बैठ जाएं। पर मैं आपको अत्यंत संक्षिप्त रूप में एक बात कहना चाह रहा हूँ। जितने भी हमारे यहाँ प्राकृत भाषा के आचार्य हुए हैं और सबसे श्रेष्ठ आचार्य हैं हेमचंद्र, ये जो बारहवीं तेरहवीं शताब्दी बीच में, इन आचार्य हेमचंद्र तक सभी आचार्य प्राकृत का अर्थ बताते हुए एक बात कहते हैं। क्या कहते हैं? कि प्रकृति ही संस्कृतम। ये जो भाषा हम बोलने जा रहे हैं, रात दिन काम नहीं ले रहे हैं, इसका प्रकृति अर्थात मूल, मूल कौन है? संस्कृत। तो ततः आगतम, उस संस्कृत रूपी प्रकृति से आई हुई जो भाषा है उसका नाम हो गया प्राकृत। अर्थात इन दोनों सूत्रों का मिला जुला एक अर्थ हो गया कि हम जिन भाषाओं को बोल रहे हैं वो वास्तव में वो मूल भाषा नहीं है जिससे ये भाषा बनी है, वो मूल भाषा है संस्कृत, और उस संस्कृत के द्वारा रूपांतर लेकर के बदली हुई होकर, बिगड़ी हुई होकर हमारे सामने आई है, तो वो संस्कृत रूपी प्रकृति के आधार पर चलने से इसका नाम प्राकृत हो गया। अब कहते हैं ये भी एक गड़बड़ हो सकती है, आपने अपनी मर्जी से संस्कृत को ऊंचा दर्जा दे दिया और उसके ऊपर चल रही। मैंने कहा नहीं चल रही। आपको दो तीन उदाहरण में इसके भी हम देकर समझाना चाह रहा हूँ। हमारे यहाँ हिंदी में दो शब्द चलते हैं, यानी एक शब्द चलते ही यूँ कह लीजिए, और उसके दो रूप हैं। एक शब्द है पौन, फिर दूसरा शब्द है पौन, और दोनों का अर्थ अलग अलग है। एक पौन का अर्थ क्या होता है?
वन फोर्थ, थ्री फोर्थ। एक चीज़ के चार लगातार भाग कर दिए जाएं और उसमें से तीन भाग ले लिए जाएं तो वो जो लिए हुए तीन भाग है उसको हम बोलेंगे पौन। ठीक है, चलो समझ में आ गया, अपन बोलते हैं पौन रुपया, पौना, इस तरह। अब जब दूसरा पौन सामने आया, वो शब्द है पौन चले पुरवैया। अब वहाँ पर पौन का अर्थ होगा वायु। आज पूर्व की ओर की वायु चल रही है, इसके लिए हम बोलेंगे पूर्वैया पौन चले, तो अभी भी पौन है। अब इस पौन को वायु क्यों कहते हैं और उस पौन को हम थ्री फोर्थ वाला रूप क्यों दे रहे हैं? कोई आपके पास प्रमाण है? नहीं है। संस्कृत काम करेगी। संस्कृत में एक शब्द है पादोन। क्या शब्द है? पादोन। पादोन का अर्थ है पाद ऊन। पाद ऊन का अर्थ है एक पाद कम। तो अगर किसी वस्तु की पूर्णता उसके चार भागों में है तो उसमें एक पाद कम हो जाएगा, तो शेष रहे जो है वो तीन पाद ही होंगे। तो पादोन का अर्थ हो गया पौन अर्थात तीन पाद। पौने बारह का मतलब है कि पंद्रह पंद्रह मिनट के अंतर में हमारे पूरा एक घंटा होना है और बारह बजने हैं, उसके तीन पाद तो हो गए हैं, किंतु पूरा चौथा पाद नहीं आया, इसलिए हम उसको पौने बारह भी बोल देंगे और ग्यारह पैंतालीस भी बोल देंगे। यह पादोन का अर्थ हो गया। और दूसरा शब्द है वो है पवन। संस्कृत में हम सब जानते पवन माना हवा होती है, हनुमान के लिए बहुत प्रसिद्ध है पवन पुत्र, वायु पुत्र। तो उस पवन का बिगड़ा हुआ रूप है पादवन। और पवन में जो पूर्ण धातु है उसका अर्थ है गति करना, पवते गति करता है। तो आप सोचिए अगर पवन नहीं है तो ये क्यों हुआ कि हम उसको पवन इसलिए बोल रहे हैं? पवन है तो हम पवन का जान लेंगे, पादोन है तो हम पवन का जान लेंगे। ऐसे आपके हिंदी आदि भाषाओं में बोले वाले हजारों शब्द हैं जिनके वास्तविक अर्थ को हम नहीं समझ सकते हैं टुकड़े कर करके समझने के लिए, किंतु वास्तविक समझ के लिए हमें संस्कृत की शरण लेनी ही पड़ेगी। एक दो उदाहरण आपको मैं और दे दूं। देखने दिखाने में शब्द एक से है, जैसे आपका रसोई, क्या शब्द है? रसोई, ठीक है, आता है। एक दूसरा शब्द है बहनोई, ये भी आता है। एक शब्द है पोई, ये भी आता है। अब आप रसोई शब्द को काम में लेते हैं और जिस जगह को काम में लेते हैं, जिस काम के लिए लेते हैं, उसका रसोई से क्या संबंध है? आप रस ओई, रसोई क्या होती है? रस ओई, रसोई। ऐसी आपके बहनोई, बहन ओई, बहन ओई तो रस ओई रसोई, बहन ओई बहन ओई, पोई पै ओई, पै ओई क्या होता है? पर जब आप संस्कृत सामने रखेंगे तो देखिए संस्कृत में बड़ा मज़ा आ जाएगा। रसोई के लिए संस्कृत शब्द है, हमेशा से हजारों वर्षों से काम आने वाला रसवती। क्या हो जाएगा? रसवती। अब रसवती का बिगड़ करके रस ओई बन गया। अब यह ओई यहाँ भी है और इधर पर बहने को बोलते हैं तो संस्कृत में वो भगिनी पति, भगिनी होती है बहन और पति होता है पति। तो जो बहन का पति है वो बहन हुई है। अब यह ओई पति अर्थ तो नहीं देता, यह ओई <clears throat> रसोई में जो रसवती वाला वती अर्थ तो नहीं दिया। <clears throat> ऐसे ही एक जड़ी बूटी होती है, उसका संस्कृत नाम है पौदिका। वो पौदिका हमारे यहाँ हिंदी में आपको वही पोई। अब इस पोई को आप कैसे बताएंगे पै ओई क्या होती है? पर पौदिका शब्द के जो गुण दोष सारे संस्कृत में दिए गए वो आज हमारे हिंदी में अर्थ करेंगे तो पोई को मिल जाएंगे। ऐसे ही कोई शब्द भी है। अब कै ओई कोई का को पता है संस्कृत में शब्द कश्चित, कह मान कौन, चित माने भी, कोई भी, तो उसका क और चित मिलकर कोई बन गया। तो कौन कहाँ और कोई कहाँ, तो कौन और कोई पर अब तो यहाँ कै ओई से आपका काम नहीं चलेगा। तो संस्कृत शब्दों को हम नकल करते हुए और दृष्टि में रख करके तोड़ फोड़ करके अगर इन शब्दों का अर्थ गिनना चाहेंगे, वास्तविक अर्थ देखना चाहेंगे तो हमें नहीं मिलेगा। पर वास्तविक अर्थ को जानने के लिए हमें संस्कृत में जानना पड़ेगा। तो संस्कृत में जानेंगे तो हमें पार पड़ेगी। तो इस दृष्टि से इन प्राकृत आचार्यों ने जो बात कही है कि प्रकृति ही संस्कृतम, वस्तुतः हम जिस भाषा को बोल रहे हैं उस भाषा की प्रकृति अर्थात उस भाषा की मूल तो संस्कृतम ये संस्कृत है। तो ततः उस संस्कृत से आगतम अर्थात उस प्रकृति से आगतम आई हुई भाषा यह प्राकृत भाषा है। तो प्रकृति संस्कृतम ततः आगता आगतम प्राकृतम, इस प्रकार प्राकृत और संस्कृत का एक जोड़ा बन गया। तो अब आप सोचिए जरा, जितनी बातें अपन ने की उसे स्पष्ट होता है कि संस्कृत किसी भाषा का नाम नहीं है। संस्कृत एक ऐसी भाषा का नाम है जो संस्कार संपन्न है। संस्कार जिसके किए जा सकते हैं, इसके एक एक अवयव को अलग करके हम उसका अर्थ कर सकते हैं। इस प्रकार के संस्कार संपन्न होने से वो संस्कृत है। तो यह संस्कृत नाम तो नहीं हुआ, उस भाषा का विशेषण हुआ है। क्या हुआ? विशेषण। हम नाम पूछते हैं, आज बोलो आपकी भाषा क्या? हिंदी। आपकी भाषा क्या है? गुजराती। आपकी भाषा क्या है? मराठी। आपकी भाषा क्या है? राजस्थानी। आपकी भाषा क्या है? जोधपुरी। अब निश्चित इसके साथ में स्थान आदि का नाम जुड़ा हुआ है।
संस्कृत में कोई स्थान वगैरह नहीं है, किसी प्रकार के मनुष्य का नाम नहीं है, कुछ भी नहीं। तो फिर इसको हम संस्कृत को भाषा का नाम कैसे देंगे? हम केवल इतना जानते हैं कि संस्कृत जिस भाषा को हम कह रहे हैं वो एक ऐसी भाषा है जो संसार के आम आदमी के साथ जुड़ी हुई है। यह अर्थ हमें संस्कृत से ज्ञात नहीं होता है, संस्कृत शब्द से ज्ञात नहीं होता। संस्कृत से इतना होता है कि भाषाओं में ये वो भाषा है जिसके एक एक पद के टुकड़े करके, एक एक शब्द के टुकड़े करके हम उसके वास्तविक अर्थ तक जान सकते हैं कि इस चीज़ को यह नाम क्यों दिया गया। तो अब प्रश्न खड़ा हो जाता है कि हजारों वर्ष से हम जिस भाषा की बातचीत करते चले आ रहे हैं उस भाषा का हमें नाम मालूम नहीं है। मैंने कहा बस ये हमारे देश की एक सबसे ज़बरदस्त कमी है। हम अपनी कुछ चीज़ों को भूल जाते हैं तो ऐसा भूल जाते हैं कि जैसे कभी हमारी थी ही नहीं। वो मैं जो तीन उदाहरण आपको मैं दे चुका हूँ, क्या कि राम त्रेता में हुए, हमने पकड़ लिया, द्वापर कभी समझ में नहीं आया। राम जब आए तब रावण को मार के आए थे, तो रावण को उन्होंने दशहरे को मारा है, तो लंका से अयोध्या तक लौटते लौटते और क्या नाम आपका दीपावली का दिन आ गया है, तो राम के जीतने वाला दिन तो विजयदशमी हो गया और यहाँ आकर राज्य पाया दिन दीपावली हो गई। इसको हम नहीं भूलेंगे। बच्चों के छोटे छोटे जो हम वो दिखाते हैं लेख निबंध, उसमें हम सब कुछ यही बताते हैं, इससे भिन्न हम और कुछ भी नहीं बताते हैं। तो ऐसी स्थिति के अंदर उस भाषा का नाम हम कहाँ से जानेंगे? हमारा काम चल रहा है, संस्कृत बोल रहे हैं, मज़ा आ रहा है, कोई दिक्कत ही नहीं हो रही। अब इसका कारण क्या है? वो हमारा अध्ययन में लापरवाही, और यह लापरवाही पिछले चार पाँच हज़ार वर्ष से चल रही है। क्यों? क्योंकि हम प्राचीन ग्रंथों को देखते हैं, हमें इस भाषा का नाम मिल जाता है। ये कैसे मिलता है? मैं आपको इतिहास के दो ग्रंथ वही नाम वापस लूँगा, रामायण और महाभारत। रामायण में एक प्रसंग आया हुआ है, और प्रसंग यही है कि तीनों लोकों का राजा, और ख़ासकर जो स्वर्ग का राजा कहलाता था वो इंद्र, जिसको हम देवराज भी बोलते हैं, सुरेंद्र भी बोलते हैं, देवेंद्र भी बोलते हैं, शतक्रतु भी बोलते हैं, नाना प्रकार के नाम लेते हैं। तो वो देवेंद्र मेघनाद से हार जाता है। मेघनाद उसको जब पकड़ के कैद कर लेता है तो स्वाभाविक है कि अब राज्य देवेंद्र के हाथ में नहीं रहा, तो राज्य किसके हाथ में गया? मेघनाद के हाथ में। मेघनाद के द्वारा वो राज्य उसके पिता रावण को मिल जाता है और एक तरह से स्वर्ग का राजा रावण बन जाता है, देवेंद्र चुप रह जाता है। तो जब वापस स्थिति आती है और देवेंद्र को अपना राज्य वापस मिल जाता है, किसी प्रसंग में कैसे भी हो, तब जा कर के ये देवेंद्र ब्रह्मा से पूछता है कि हे भगवान, आप तो सब कुछ करने कराने वाले हैं, इस दुनिया को चलाने वाले हैं, सृष्टि को जन्म देने वाले हैं, इसके एक एक बात का परिचय, मुझे ये सब कुछ क्यों भोगने पड़े? तो इस लंबे चौड़े प्रसंग को देवेंद्र के सामने अर्थात इंद्र के सामने बताने के लिए ब्रह्मा सबसे पहले जो एक वाक्य कहते हैं वो वाक्य हमारे बड़ा काम का है। वो कहते हैं कि अमरेंद्रो मया बुद्ध्या, हे अमरों के अर्थात देवताओं के इंद्र स्वामी देवेंद्र, मैंने ये सृष्टि की जो है रचना की थी। तो कैसी सृष्टि? एक वर्णा समाभाषा समरूपा सुनिश्चय असंशय। इसमें एक ही वर्ण है, सबकी एक ही भाषा है, एक ही वर्ण है, एक ही भाषा है, और सारी प्रजा का एक ही रंग है। तो सारी प्रजा का एक ही रंग, सारी प्रजा का एक ही वर्ण और सारी प्रजा की एक ही भाषा, ऐसी सृष्टि मैंने की है। तो जो व्यक्ति सृष्टि पैदा कर रहा है अपनी सृष्टि को नाम वही देगा, अब की हुई भाषा को नाम भी वही देगा। तो अब आप सोचिए, हम ये संसार किसको बोलते हैं? इसका एक नाम है ब्रह्मांड। का एक आवरण पाया हुआ सारा रचना स्थल, इसी ब्रह्मा के द्वारा बनाई हुई जो अन्य चीज़ें हैं उनको नाम को देते हैं ब्राह्म जगत, ऐसी ब्राह्मी भाषा। तो संस्कृत में स्पष्ट हो जाता है इस एक श्लोक से ही कि ब्रह्मा ने जब एक प्रकार की सृष्टि दी, एक ही भाषा उसको दी है, तो वो भाषा ब्रह्मा की बनाई होगी, और ब्रह्मा की बनाई होने से उसका नाम ब्राह्मी स्वाभाविक है, तो ब्राह्मी उसका नाम हुआ और संस्कृत उसका गुण हुआ। यह कह रही है रामायण। और रामायण का समय आज से साढ़े सात हज़ार वर्ष पूर्व का माना जाता है। तो क्या हमने कोई ध्यान दिया? ये श्लोक पढ़ने में आता है सबके, उत्तराखंड का है। चलिए ऐसा ही एक दूसरा उदाहरण आप और लीजिए। वो जो ये पहला श्लोक था ना, अमरेंद्र मया बुद्ध्या प्रजा सृष्टा तथा प्रभो, हैं, एक वर्णा समाभाषा एक रूपाश्च सर्वशः है, पूरी तरह से। अब ये पूरी तरह से हमें कुछ सा बात आ गया, कोई बाकी नहीं है। ऐसे ही आपने हनुमान वाले प्रसंग में देखा, हनुमान कह रहे हैं कौन सी भाषा बोली नहीं बोल रहा, अगर मैं ऐसे संस्कार वाली भाषा बोलूँगा वहाँ मैं अगर संस्कृत भाषा बोलूँगा तो नहीं बोल रहा हूँ। यदि वाचम प्रदास्यामि द्वियातिरिव संस्कृताम, द्वियाति वर्ग के द्वारा जिसके सारी कमियां दूर कर दी गई है, अर्थात बोलते समय कोई कमी जिसमें नहीं आने दी है, जिसके एक एक शब्द का एक एक अंश है का अर्थ है और सारा मिलकर के अपना पूरा अर्थ देता है, इसका नाम है संस्कृत की हुई, ऐसा संस्कार की हुई संस्कृता भाषा। तो ये गुण हो गया इसका नाम तो यहाँ, तो ये भी हो गया। तो अब ये आपको रामायण के दो प्रसंग मिल गए हैं कि जो बता रहे हैं संस्कृत इस नाम की विशेषता है, संस्कृत नाम नहीं है। इसके आगे दूसरा उदाहरण आपको जो मिलता है वो मिलता है महाभारत से। किससे मिलता है? महाभारत से। महाभारत की रचना को आज पाँच हजार वर्ष हो गए हैं। तो इसका मतलब हुआ कि जब प्राचीन काल से लेकर के और पाँच हजार वर्ष तक हम लोगों को याद था कि ये ब्राह्मी भाषा है। महाभारत का श्लोक है, एक भृगु नाम के जो ऋषि हैं उनसे भरद्वाज एक प्रश्न करते हैं कि ये संसार कैसे बना, क्या बना, मुझे बताइए थोड़ा सा। जैसे आज हम लोग नाना प्रकार के प्रश्न लेकर के और किसी अच्छे ज्ञाता के पास जा कर के और अपने उन प्रश्नों के उत्तर चाहते हैं और अपना समाधान चाहते हैं, तो भृगु इसको उत्तर में देते हैं, इत्येते चतुरो वर्णा येषां ब्राह्मी सरस्वती विहिता ब्रह्मणा पूर्वं लोभात्वज्ञानतांगता। ये भृगु का कहा हुआ उत्तर है भरद्वाज को, और इसमें कहा एते चतुर इति वर्णा, ये जिनके मैं नाम दे चुका हूँ, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। एते ये चतुर है चार, वर्णा चार है। कौन से चार हैं और इनका क्या कहा? येषां ब्राह्मी सरस्वती, जिनकी भाषा सरस्वती है ना, भाषा क्या है? ब्राह्मी। कितना स्पष्ट कहा कि आपके चारों वर्णों की एक ही भाषा हो गई, समा भाषा, जो वाल्मीकि रामायण करा, ब्राह्मी सरस्वती है। तो फिर क्या हुआ, आज क्या हुआ? तो कहते हैं विहिता ब्रह्मणा पूर्वम, ये उन्हीं के लिए ब्रह्मा ने पूर्व काल में बनाई थी, किंतु लोभात अज्ञानतांगता, लोभ से वो ब्राह्मी हमारे हाथ से छूटती गई और उसका विशेषता को बताने वाला संस्कृत शब्द रहता गया। अब लोभ भाषा में क्या होगा? ये कोई खरीद के लाने वाली चीज़ तो है नहीं कि चार पैसे कम ले रहा तो चलो यही ले लो, खराब हो तो कोई बात नहीं है। लोभ क्या है? तो देखो मनुष्य की कई जगह प्रवृत्ति है, अगर ये काम इस तरह दो मिनट में हो जाए तो दस मिनट क्यों लगाने, लोभ हो गया टाइम बचाने का। तो इस प्रकार का लोभ करने में हम भाषा को जल्दी जल्दी और ये विचार किए बिना कि हम जो बोल रहे हैं ठीक बोल रहे नहीं बोल रहे हैं, अब अपने संस्कृत शब्द को अपने राजस्थानी के और ये चूरू और ये प्रदेश के आसपास जानते हैं हम लोग क्या बोलते हैं? संस्कृत। क्या बोलते हैं? संस्कृत। गई संस्कृत।
अब ये बताओ, संस्कृत वह व्यक्ति नहीं बोल सकता क्या जो संस्कृत बोल रहा है? अगर संस्कृत बोल रहा है तो संस्कृत भी बोल सकता है। तो ये इस प्रकार भाषा को जल्दबाजी में बोलने में, समय बचाने में, श्रम कम पड़ने में जो हमारा लोभ उत्तरोत्तर होता गया, वो हमारी उस Brahmi को हमसे छीनता चला गया। यह महाभारतकार ने दोनों बातें एक साथ कह दी। उत्तर भी दे दिया कि हमारी भाषा का नाम क्या है, Brahmi है, और ये भी बता दिया इसका बनाने वाला कौन है, ब्रह्मा है, और ये भी बता दिया कि हमसे क्यों छूटती जा रही है। एक श्लोक में तीनों बातें। इसके आगे और भी लोगों ने कहा है कि हमने जो वाल्मीकि रामायण पढ़ा ना, एक वर्णा, एक वर्णा की व्याख्या इसी श्लोक आगे की, न विशेषोस्ति वर्णानाम सर्वं ब्राह्ममिदं जगत, न विशेषः अस्ति वर्णानाम। विशेष का मतलब फर्क, विशेष का मतलब अंतर। तो वर्णानाम विशेष न अस्ति, इन वर्णों में किसी प्रकार का कोई अंतर नहीं है। न विशेष अस्ति वर्णानाम, तो विशेष नहीं है सब क्या, सर्वम ब्राह्ममिदं जगत, ये सारा संसार ही ब्राह्म है। क्यों? कि ब्रह्मा से रचा गया। तो हमने व्यवहार के लिए उनके कामों को इसीलिए आगे कह दिया, ब्रह्मणा पूर्व सृष्टम ही कर्म भी वर्णसंगता। पूर्व काल में ब्रह्मा ने इनको एक रूप में इसी प्रकार से पैदा किया था। जब इनके अलग अलग काम होने लगे, जब काम होने तो हमने काम के आधार पर पुकारना किया। अब एक व्यक्ति को हम कहते हैं ये प्रिंसिपल है, उसी व्यक्ति को कुछ दिन पहले कहते थे ये लेक्चरर है। वो जो प्रिंसिपल आज वो लेक्चर नहीं है, या जो लेक्चरर है वो प्रिंसिपल नहीं हो सकता। अब ये व्यवस्था है, तंत्र है, प्रशासन की कोटि में बैठा हुआ है, महाविद्यालय चला रहा है, प्रिंसिपल है। पहले किसी एक विषय को लेकर पढ़ाता था तो उस विषय का लेक्चरर था। व्यक्ति एक ही दो नाम होगा। घर आते ही वो न प्रिंसिपल है न लेक्चरर है। एक के लिए पिताजी, दूसरे के चाचा जी, तीसरे बोले ताऊ जी। अगर सौभाग्य से बहन वगैरह घर में है तो भैया। पिता बोलेंगे बेटे क्या बात है, आज जल्दी कैसे नहीं आया, तो देरी क्यों हो गई? माँ भी बेटा बोले। तो एक ही व्यक्ति बेटा भी है, एक ही व्यक्ति पिता भी है, एक ही व्यक्ति पुत्र भी है, पर उसके पुकारने के जो अलग अलग नाम हो गए वो उसके उसके संबंध के अनुसार। ठीक इसी प्रकार से काम की दृष्टि से वो अध्यापक हो गया, संबंधों की दृष्टि से बेटा, भाई, दादा, चाचा, चाची, नाना, सब कुछ एक ही व्यक्ति हो गया। तो वो ये कहते हैं ब्रह्मणा पूर्व सृष्टम ही, ब्रह्मा ने संपूर्ण जगत को जन्म दिया, इसलिए जगत तो है ब्राह्म, और इसको जो दिया वो नाम भी ब्राह्मी जगत। और इसलिए केवल धीरे धीरे काम को अलग अलग करने से उनके अलग अलग नाम हुए। एक व्यक्ति अध्यापक छोड़कर किसी जगह क्लर्क बन जाता है, पैसे बैंक में पैसे ज़्यादा मिलते होंगे, हो गया क्लर्क, और वो बैंक में क्लर्क हो गया।
तो व्यक्ति इस प्रकार से काम की दृष्टि से बदलते जाते हैं। तो हमारे ये काम रहे हैं जिससे इतने नाम हो गए। बाकी ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य एक ही है, ब्राह्मम जगत। क्या का नाम दिया? ब्राह्मम जगत। इस जगह मैं एक बात आपको स्वाभाविक रूप से स्पष्ट करना चाहूँगा, जो हम लोगों के लिए बहुत समय से सरदर्द पैदा करने वाली है और हम वास्तविकता को नहीं। यहाँ क्या है कि सर्वम ब्राह्ममिदम जगत, सारा संसार ही ब्राह्म है। ब्राह्म का मतलब सीधा से ब्रह्मा से पैदा किया हुआ। तो हमारे एक श्लोक बहुत प्रसिद्ध है, बहुत प्रसिद्ध है, और वो क्या प्रसिद्ध है? जन्मना जायते शूद्र संस्कारा द्विज उच्यते वेदाध्ययनात् भवेद विप्र ब्रह्म जानाति ब्राह्मण। व्यक्ति जन्म से शूद्र पैदा होता है। क्या पैदा होता है? शूद्रो। जन्मना, जन्म से जायते पैदा होता है शूद्र, शूद्र। तो फिर क्या हुआ? संस्कारा द्विज उच्यते, वही शूद्र संस्कार पा करके अपने संस्कारों के नए जन्म के अनुसार अब द्विज नाम धारण करने वाला हो गया। फिर आगे वेदाध्ययनाद भवेद विप्रह, जो वो वेद आदि शास्त्रों का अध्ययन करेगा अर्थात ज्ञान विज्ञान दोनों का धनी हो जाएगा, तो उसका एक दूसरा और नाम हो जाएगा, वो नाम है विप्रो। और फिर ब्रह्म जानाति ब्राह्मण है। और अंत में उसका अंतिम नाम होगा, जो उसके जीवन का अंतिम कर्म है, उसकी सफलता को बताने वाला है कि अगर वो ब्रह्म को अच्छे प्रकार से जान गया तो उसका नाम हो गया ब्राह्मण। अब देखो, एक व्यक्ति के जीवन के विकास की अवस्था को बताई जाता है। जन्म से वो शूद्र है, संस्कारों से वो द्विज है, वेदादि विद्याओं के अध्ययन से वो विप्र है, और ब्रह्म को जान लेने पर वो ब्राह्मण है। अब बताइए, हम शूद्र को छोटा कहाँ माने? पर लोगों ने आजकल ऐसा मान लिया। क्यों मान लिया कि पादाभ्याम जायते शूद्र। हमारे वेद का एक मंत्र है, वो मंत्र क्या कहता है? संपूर्ण लोगों की उत्पत्ति को बताने के लिए वो बताए, एक बात बड़ी मज़ेदार कहते हैं कि ये जो परमात्मा है उसके मुख से ब्राह्मण पैदा होता है। ब्रह्म मुख से कौन होता है? ब्राह्मण। भुजाओं से कौन होता है? क्षत्रिय। उसकी जो ऊरु जंघा वगैरह है उससे कौन होता है? वैश्य। और पैर से कौन होता है? शूद्र। तो कहते हैं कि मुख से ब्राह्मण, भुजाओं से क्षत्रिय, उरु से वैश्य और परिभ्याम शूद्र हो, पैरों से शूद्र। तो लोगों ने कहा कि देखो कितनी नीचता की बात है, इस शूद्र को कितना नीच बता दिया है। ये क्यों? क्योंकि हम जिस प्रकार से आराम से द्विज शब्द का अर्थ कर लेते हैं, दूसरा जन्म, हाँ, ब्राह्मण का अर्थ कर लेते हैं ब्रह्म से जुड़ा हुआ, ऐसे हमने इस शूद्र का अर्थ क्यों नहीं देखा? संस्कृत यहाँ भी सहायता कर रही है। आप जानते हैं शूद्र का अर्थ क्या होता है? बहुत ही प्यारा अर्थ है और हम सब जन्म इसी नाम से लेते हैं। शूद्र, इसके तीन भाग हैं, शु, उत, द्र। द्र दौड़ने अर्थ में आता है, उत उत्कर्ष ऊपर उठने विकास करने अर्थ में आता है, और शु का मतलब है जल्दी, अपन हिंदी में बोलते हैं आशु, जल्दी काम करने वाला। तो शु, आशु, सुन, ये सब संस्कृत शब्द है। सुन अंग्रेजी का भी इन्हीं से मिलता है। तो शु, उत, द्र, अपने उत्कर्ष के लिए जो जल्दी से जल्दी दौड़ जाता है, अर्थात जिसमें किसी प्रकार का आलस्य नहीं है, समय का लोभ नहीं है और कुछ नहीं, बस ये मैं अगर इसे मेरी उन्नति नहीं तो मुझे करना है ये काम। इतनी बड़ी शक्ति देकर परमात्मा जिसे पैदा करते हैं। आप बताए हमारा मूल कौन हुआ? शूद्र। अगर परमात्मा ये शक्ति देकर न भेजे और आपको ज्ञान विज्ञान की देवी सरस्वती का वरदान देकर भेजे, काम करने की इच्छा ही नहीं है तो सरस्वती आकर काम करेगी? काम तो हम ही करेंगे। तो भगवान ने सबसे बड़ी शक्ति दे दी। तो अगर भगवान ने इसको इस प्रकार से शूद्र कहा है, अगर बताइए अर्थ नहीं होता तो सर्वम जगत ब्राह्म कैसे होता? इसका मतलब ब्रह्म से उत्पत्ति कैसे हुई? तो अब इसको भी आप समझ लीजिए, सर्वम जगत ब्राह्म क्यों है कि हम जिस महान शक्ति से, जिससे ऊपर बढ़कर कोई संसार में दूसरी शक्ति है ही नहीं, और अखंड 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 ब्रह्मांड जिसका हमें कोई पता तक नहीं है, उन सबका एकमात्र जो स्वामी है, उस महाशक्ति का नाम है ब्रह्म। क्या नाम है? ब्रह्म। और उस महाशक्ति का जो काम लेने वाला और संसार को बनाने करने वाला जो प्रतिनिधि है, उसका नाम है ब्रह्मा। तो सृष्टि करने वाला ब्रह्मा है, इसलिए हम ब्राह्मण हो गए। और हम उसी ब्रह्म के विस्तार को कर रहे हैं, इसलिए ब्रह्म का विस्तार करने से हम ब्राह्मण हो गए। तो संसार में धरती, मिट्टी, कोई पशु, पक्षी, कोई भी चीज़, चाहे जड़ हो चाहे अजड़ हो, चेतन हो या अचेतन हो, वो सारी एकमात्र ब्रह्म से पैदा हुई। और ये ब्रह्मा ही उस ब्रह्म को लेकर के सारी सृष्टि को बनाता है। इसलिए एक पंडित और बोल के गए, सर्वम जगत ब्राह्मण में वर्तते। सर्वम जगत, सारा संसार क्या है? ब्राह्मणम एव, ब्राह्मण ही। एव का मतलब क्या है? अनिवार्य रूप से, निश्चित रूप से ब्राह्मण ही है। सर्वम जगत ब्राह्मण एव वर्तते, सारा संसार ब्राह्मण है। ये किसी को खुश करने के लिए गलत व्याख्या नहीं है। आगे उसने अपने आप कह दिया, क्यों?
ब्राह्मण क्यों है सर्वम जगत? ब्रह्म जो है उसकी प्रतिष्ठा है, प्रतिष्ठा जिस पर हम टिके हुए हैं, जिससे हम पैदा हुए हैं। ब्रह्म ही जन्म देने वाला है और अंत में लीन भी ब्रह्म में ही होने वाला। हम जानते कोई मर जाता है तो हम राम नाम क्यों बोलते हैं कि ये शव तो पड़ा रह गया, पर उसकी जो वास्तविक स्थिति वो राम में लीन हो गई, ब्रह्म में लीन हो गई। तो जो पैदा भी उसी ब्रह्म से होता है, टिका हुआ भी उसी ब्रह्म पर है और लीन भी उसी ब्रह्म में होना है। तो जब आगे पीछे संपूर्ण जीवन में ब्रह्म ही ब्रह्म है तो जगत ब्राह्मण क्यों नहीं कहलाएगा? तो सर्वम जगत ब्राह्मण में वो वर्तते, सारा संसार ब्राह्मण ही ब्राह्मण है, इससे भिन्न कुछ है ही नहीं। क्यों कि ब्रह्म प्रतिष्ठा प्रभव परायणम, ब्रह्म ही उसकी एकमात्र प्रतिष्ठा है, ब्रह्म ही जन्म देने वाला है और ब्रह्म ही उसको अंत में अपने में लीन करने वाला है। तो ब्राह्मण है। जब एक तरफ हम ब्राह्मण कह रहे हैं तो उसको आप स्वीकार नहीं कर रहे हैं, और पदभ्याम जायते से कह रहे हैं। और जब पैर की बात भी सुन लीजिए, आप बहुत ज़बरदस्त बुद्धिमान भी हैं, शक्तिमान भी है, पैर काम नहीं कर रहे हैं, लड़ाई कर लेंगे किसी दो मिनट के लिए भी, उठ के एक कदम भी चल लेंगे। तो हमें खड़ा रखने वाला, दौड़ाने वाला, हमें अपने आप को बचाने करने वाला कौन है? पैर हुआ। तो हमारी प्रतिष्ठा तो पाद है। हमारे जब इसी मंत्र में कहा गया है कि ये जो पदभ्याम भूमि है, उसी परमात्मा के पैरों से भूमि। देखो उन्होंने कहा कि जो उसका सिर है उसे चमकने वाला आकाश, जहाँ हजारों करोड़ों लाखों अनगिनती ग्रह नक्षत्र वो है, उसका सिर वो है। फिर उसके बीच का भाग ये सारा खाली जगह है जिसको हम अंतरिक्ष बोलते हैं, आकाश बोलते हैं, वो है। और उसका पैर वो पृथ्वी है। अरे इस पृथ्वी को माँ कह रहे हैं, जिससे हम सब कुछ पैदा हुए हैं, जिस पृथ्वी से पैदा होने वाले अन्न आदि पर हम चल रहे हैं, उस पृथ्वी को जो हमने पदभ्याम भूमि कह दिया और पदभ्याम शूद्र का, दोनों में अंतर कहाँ है? तो जैसे पृथ्वी हमारे लिए सब कुछ है जीवनदात्री, ठीक इसी प्रकार शूद्र हमारे जीवन को देने वाला है, क्योंकि वही जो प्रतिष्ठा उसी पर तो हमारा भावी जीवन निर्धारित है। तो जब तक हम संस्कृत को इस दृष्टि से नहीं देखेंगे, इस दृष्टि से नहीं समझेंगे, जब तक हम संस्कृत के इस मूल उद्देश्य को नहीं समझेंगे, तो जब हम संस्कृत की उत्पत्ति भूल गए, संस्कृत के नाम को ही भूल गए, तो हमसे अपेक्षा कैसे की जा सकती है कि हम आगे बढ़ें। और ये छोटी छोटी त्रुटियां अगर हमारे दृष्टि में आ जाती है और हम इनको छोड़ करके और सत्य को स्वीकार करने के लिए तैयार हो जाते हैं, तो क्यों नहीं हम वहाँ तक पहुँचेंगे। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि संपूर्ण सृष्टिकर्ता धर्ता ब्रह्मा के द्वारा ये जो वाणी की भी सृष्टि की गई है, और दो जगह तो हमने आपको उदाहरण दे ही दिया है, अब तीसरा उदाहरण एक और दे रहा हूँ जो व्यवहार में भी है। किसमें भी है? व्यवहार में भी है। एक जगह शुक्राचार्य की पुत्री देवयानी कुएं के पास पड़ी हुई खड़ी हुई। बाद में मतलब इसी व्यक्ति ने निकाला जो आया, और उसको निकालने वाला जो व्यक्ति है उसका नाम है ययाति। वो कुएं में पड़ी देख करके हाथ पकड़ कर खींच कर निकाल लेता है। अब वो पूछती है कि आप कौन हैं? उसे ययाति पूछती है कि हम मैं आप बोल रहा हूँ, हमारे संस्कृत में त्वम शब्द का प्रयोग है, त्वम का अर्थ तू ही होता है, परंतु आज भी अपन जैसे अंग्रेजी में यू को लेते हैं, यू अपने से बड़े को भी बोला जाए, छोटे को भी बोला जा सकता है, पूज्य को भी। तो ऐसा ये त्वम शब्द भी प्राचीन काल में सभी प्रकार के अर्थों को देने वाला था। तो वो कहती है कि भले आदमी राजवत रूप वेशौते, ते तेरा रूप और वेश यह तो है राजा की तरह। क्या राजवत रूप वेशौते, तेरा रूप और वेश तो राजा के, और ब्राह्मीण वाचम विभर्ति च, और तू ब्राह्मी बनी वाणी अर्थात ब्राह्मी बोली बोल रहा है। समझ में नहीं आई तो कौन है? रूप रंग से तो राज, राजा जैसे देगा, और तेरी जो भाषा है उसे ऐसा लगता है जैसे तू जबरदस्त ब्राह्मण हो कोई है। बोल कौन है, कहाँ से आया, क्या है? तो उसने उत्तर दिया कि संपूर्ण वेद को मैंने ब्रह्मचर्य के साथ पढ़ा है, तो और मैं राजा हम राजपुत्रश्च, मैं स्वयं राजा भी हूँ और राजा का पुत्र भी हूँ। अब तू पूछ रही कहाँ से आया, उसका जवाब उसने बड़े प्यारे ढंग से दे दिया, मैं सब जगह ययाति नाम से प्रसिद्ध हूँ। यानी इसका मतलब तुम मेरी जगह क्या दे, पूरी पृथ्वी मेरी है। जो व्यक्ति पृथ्वी का राजा वो कहाँ से आएगा, क्यों बोलेगा कि सारी धरती का मैं स्वामी हूँ, मेरा नाम ययाति दुनिया जानते। और सच बात है, इसने अपने पिता के मुँह से सुना था। एक बार कोई बात आ गई थी तो अपने पिता से पूछा, ये बताओ कि आप जिस राजा के सामने खड़े रहते हैं उस राजा के आप गुलाम हैं, आप उसे स्तुति करने वाले हैं, उसके सामने आप भिखारी हैं? वो कहते पागल, किसने कह दिया तुझे, मैं कौन हूँ ये संसार में दो ही व्यक्ति जानते हैं, या तो देवराज इंद्र या महाराज ययाति। तो ययाति की इस प्रसिद्धि को इसने भी सुन लिया था, तो उसने समझा ठीक है कि ये ययाति। तो अब जहाँ राजवत रूप वेश होती है ब्राह्म्यम वाचम विभर्ति से कह के आज से करीबन वही साठ आठ नौ हज़ार वर्ष पर प्रयोग किया जा रहा है, तो नौ हज़ार वर्ष से लेकर महाभारत के पाँच हज़ार वर्ष पहले तक आपने ले लिया, तो महाभारत में इस प्रकार के अनेक प्रसंग हैं जहाँ इसका नाम स्पष्ट रूप में ब्राह्मी कहा गया। अब सबसे बड़ा और सबसे अंतिम एक उदाहरण मैं आपके सामने रख रहा हूँ कि है संस्कृत में एक कोश है, उसका नाम है अमर कोश। आम व्यक्ति जिसका संस्कृत नाम से परिचय है वो अमरकोश बोलता है। अमरकोश में भाषा के नाम दिए गए हैं।
क्या है वो शुरू इसी से करता है। ब्राह्मी तु भारती भाषा गीर वाक वाणी सरस्वती व्याहार उक्तिर्लपितम भाषितम वचनम वचः। ब्राह्मी भारती भाषा गी वाक वाणी सरस्वती, ये सब भाषा के नाम। अब वो भाषा के नाम बोल रहा है इनको ब्राह्मी। अब हमने समझ लिया जैसे हिंदी एक भाषा है, ऐसे ब्राह्मी भी एक भाषा है, यानी मतलब भाषा का नाम नहीं, भाषा का पर्यायवाची शब्द है। पर उनका ब्राह्मी तू, ये जो ब्राह्मी शब्द है इसको बताने वाले शब्द भारती, घी, गिरा जिसे अपन हिंदी में जानते हैं, आदि नाम इसके हैं। तो जो ब्राह्मी तू कहकर पुकार रहा है, कहीं अमरकोश में संस्कृत नाम नहीं है भाषा के लिए, क्या कहीं नहीं है। ब्राह्मी नाम पहले परिचय दिया। हम आज से 2000 वर्ष पहले बने इस ग्रंथ का अर्थ भी सही नहीं कर पा रहे हैं और ब्राह्मी को भी भाषा का पर्यायवाची मान रहे हैं, भाषा का नाम नहीं मान रहे हैं, वाणी का पर्यायवाची मान रहे हैं, नाम नहीं मान रहे। और हम जानते हैं सरस्वती, हम सब अर्थ करते हैं, सरस्वती कौन है? वाणी की देवता। सरस्वती कौन है? जीभ। सरस्वती कौन है? जो हम बोल रहे हैं। तो जब एक सरस्वती के आप तीन तीन अर्थ कर सकते हैं, वाणी का नाम भी सरस्वती है, जो बोली जा रही है उस वाणी का नाम भी सरस्वती है, और हमारे सारे वाक जगत का संचालन करने वाली जो महाशक्ति उसका नाम भी सरस्वती। जब उसके तीन प्रसंग कर रहे हैं तो हम ब्राह्मी का अर्थ क्यों नहीं ले पा रहे हैं कि ब्राह्मी पर्यायवाची नहीं अपितु इन सारी भाषाओं का एक नाम है। अब चाहे वो हिंदी है चाहे कोई भी है, उसका नाम है भाषा, पर ब्राह्मी एक विशेष भाषा का नाम है और वो ब्रह्म से की गई। अब आप हम लोगों ने हिंदी आदि शब्दों को महज अपनी कमजोरी की वजह से बदल बदल कर जन्म दिया है, इसलिए अब हमारी हिंदी आदि ब्राह्मी नहीं कहलाएगी, ब्राह्मी के रूपांतर कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे? ब्राह्मी के रूप। और इस रूपांतर को हम आज की भाषा में बातचीत करते हैं, लोग बड़ा बुरा लगेगा पर सही सही होती है। उसका नाम है अपभ्रष्ट। क्या नाम है? अपभ्रष्ट या अपभ्रंश, विभ्रष्ट। तो जो भाषा बोलते बोलते लोगों के उच्चारण में आते आते बिगड़ गई है वो है। अब ब्राह्मण को अगर आप ब्राह्मण बोल दोगे, बामण बोल दोगे, तो बामण से वो अर्थ नहीं निकलेगा, ब्राह्मण से अर्थ नहीं निकलेगा, ब्राह्मण से अर्थ नहीं निकलेगा। ब्राह्मण का अर्थ ब्रह्म, उससे सीधा संबंध।
ब्रह्म से जैसा सीधा संबंध क्यों है कि आप खाओ मत, पियो मत, खाने पीने की चिंता करो मत, आपका एक ही काम है, संपूर्ण विश्व को अपने ज्ञान और विज्ञान से ब्रह्म के साथ जोड़ना। तो ब्रह्म तक संपूर्ण विश्व को ले जाता है, इसलिए उसका नाम है ब्राह्मण। क्या नाम है? ब्राह्मण। या कोई वर्ण हमने नाम दे दिया ब्राह्मण है, इसलिए आजकल ये तो हम बेवकूफ़ी लोग यही कर रहे हैं, हम सब ब्राह्मण अपने आप को कर रहे हैं। ब्राह्मणत्व का इतना सा गुण भी हमें नहीं है। अगर ब्राह्मणत्व का गुण होता तो आज संस्कृत के अपने देश में ये दशा नहीं होती, क्योंकि वर्णानाम ब्राह्मणों गुरु, ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र, इन चारे वर्ण, चारों वर्णों का गुरु तो एकमात्र ब्राह्मण है। अगर ब्राह्मण गुरुत्व निभाता तो आज चेले ऐसे पैदा नहीं होते, पर जो गुरु नहीं जानता चेले कहाँ से जानेंगे। इसका मतलब ब्राह्मण जब से शिथिल हुआ, और तब ब्राह्मण शिथिल क्यों हो गया, इसका एक कारण अभी एक तो महाभारत ने बता ही दिया था, लोभात प्रज्ञान संगत है। दूसरी बात और बता रहा हूँ, देखिए हमें ऊपर उठाए रखने के लिए कभी हम नीचे नहीं गिरे, जो कुछ आया है उसको अधिक रूप से प्राप्त करने की चेष्टा करें, उसका नाम रक्षा करने के लिए हमारे पांच यज्ञ प्रतिदिन करने के दिए गए। कितने यज्ञ हैं? पांच। सबसे पहला जो यज्ञ है उसको हम ऋषियों का ऋण मानते हैं और उसका नाम है ब्रह्म यज्ञ। क्या नाम है? ब्रह्म यज्ञ। दूसरा जो है वो अपने पितरों के लिए है, उसको हम बोलते हैं पितृयज्ञ। तीसरा यज्ञ देवताओं के लिए, तो देवता नंबर तीसरे पर है। पितृयज्ञ के बाद में आता है देवयज्ञ, वो हवन वगैरह करना। और चौथा यज्ञ है मनुष्य यज्ञ अर्थात अतिथि यज्ञ। और पांचवा यज्ञ फिर भूत यज्ञ। संपूर्ण विश्व के जितने भी प्राणी हैं, कीड़े मकोड़े, अब हम पांचों अपने जीवन में लगभग लगभग करते हैं। देखो, ब्राह्मण के नाम पर पूजा होना, कराना, करुणा, बड़ा सेठ भी जा रहा है तो ब्राह्मण को झुकर प्रणाम कर, राजा भी जा रहा है ब्राह्मण, उस नाम पर आज भी श्रद्धा चल रहा है, चलो चल रहा है। क्षत्रिय है उसका भी है, पर हम अर्थ अगर देखें तो बड़ा विचित्र है। तो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, ये मनुष्य के विकास, जो मैंने एक पुराने एक श्लोक बताया था, जन्मना जायते शूद्र, उसमें चार नाम नहीं है, उसमें शूद्र है, द्विज है, विप्र है और ब्राह्मण है। कहीं वैश्य और क्षत्रिय नाम ही नहीं आया। वो वर्ण नहीं बता रहा, मनुष्य के वैयक्तिक विकास को बता रहा। यह मनुष्य को ईश्वर से मिली हुई शक्ति को बता रहा। तो ईश्वर ने सबसे पहली शक्ति तो प्रत्येक मनुष्य को दी है शूद्र के रूप में, और फिर शक्ति दी है। अगर ब्रह्मवर बल की अधिकता है तो ब्राह्मण, क्षत्र बल की अधिकता है तो क्षत्रिय, और अगर वीर बल की अधिकता है तो वैश्य। क्षत्रिय क्यों? क्षत्रिय शब्द का अर्थ संस्कृत में एक ही है, क्षत त्रय। क्षत का मतलब क्षति, हानि, नुकसान, उसे त्रय माने रक्षा करने वाला। जैसे आप अपन अपने इसको बोलते सिर पर जो ओढ़ते हैं बचने के लिए, संस्कृत में नाम है शिरस्त्र, शिरः त्र, सिर की रक्षा करने वाला। तो ये हमारे लिए ब्राह्मण क्षत्रिय बताया गया।
क्षत्रिय कोई भी व्यक्ति संसार में, कोई भी प्राणी हो, पीड़ित होते देखेगा तो क्षत्रिय अपने जीवन को भूल जाएगा। उसको यहाँ के प्राचीन साहित्य आप उठा के देख लीजिए, एक क्षत्रिय ने यही कहा, मैंने पहला काम उसका है, अपने बच्चों के लिए नहीं कहा, जीवन में मैंने आज तक अपनी प्रजा के किसी भी एक भी व्यक्ति को अपनी समान शक्ति के आधार पर दुखी नहीं होने दिया, सारी प्रजा मेरी पुत्र है। अब ये बात है, आज कहाँ हो गया? आज ये लड़ रहे हैं नालायक रात दिन कि हम भारत के ऊपर शासन करें, और जो एक प्रजा की रक्षा के लिए, देश की रक्षा के लिए, राष्ट्र की रक्षा के लिए एक आचार होना चाहिए, वो आचार ही किसी में नहीं। आचार है ही नहीं तो आप देश को कहाँ ले जा रहे हो? अपन देश भी रहे हैं कितने वर्षों से क्या हो रहा है, और रात दिन वही होता जा रहा है कि मनुष्य अपने हित के लिए कायदे कानून निकालेगा और उसमें भी गलतियाँ निकाल कर नष्ट करने की कोशिश करेगा। और वहाँ राम जैसे व्यक्ति लिए बार बार आता, रामो दुर्नाभिभाषते, राम अपने जीवन में एक बात को दूसरी बार नहीं बोले हैं, पहली बात ही पूरी कर दी, एक बात को बदल कर नहीं बोले हैं क्योंकि सत्य है। तो सत्य वाला उनके जीवन का सत्य वचन है, सत्य युद्ध है, सत्य माना है, सत्य राम के नाम सत्य है। आज वो सत्य हमें जीवन में मिल रहा है क्या? तो अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह, ये जो हमारे पांच यम है, संपूर्ण संसार के लिए पालन करने योग्य है। ये भी ये हमारी Brahmi भाषा ही बता रही है अपने वांग्मय के द्वारा, और वो योग के माध्यम से बता रही है। योग का मतलब है विश्व के प्रत्येक व्यक्ति को अपने जीवन को सफल बनाने के लिए जिसके साथ जुड़ना है उसका नाम है योग। और इस योग में सबसे पहले यम लिया गया, उसके बाद ये कहीं आपके दूसरे आसन आदि लिए गए। तो इस प्रकार से जब हम देखते हैं कि प्राचीन काल के सारे लोग अपने जन्म को ऊपर उठाने में ही दिन रात लगे रहते थे, तो वो संस्कृत का किस प्रकार से अध्ययन करते रहे होंगे, वो आपके नमूने आते हैं। वो सारे विश्व का तो सम्राट है और कह रहा है कि मैंने ब्रह्मचर्य से सारा वेद पढ़ा है ययाति, और आज पर तुझे वेद पढ़ के क्या करना? हाँ, वो तुलसीदास जैसे लोगों ने बहुत आराम से कह दिया कि वो राम के विषय में प्रसिद्ध है कि भगवान राम जब अयोध्या अहल्या के पास पहुंचते हैं, अहल्या अपने पति के शाप से मुक्त हो जाती है और दुनिया के सामने आ जाती है। इसको लोगों ने बिगाड़ दिया कि वो पत्थर की बन गई थी, राम ने जाकर पैर छुआ और वो वापस स्त्री हो गई। अब तुलसीदास जैसा भक्त अपने राम में भक्ति बचाने के लिए किस प्रकार से तोड़ मरोड़ कर बात कह रहा है, ये बता रहा है कि हम कितना अपने भारतीय संस्कृति और संस्कृति की एकमात्र भाषा, ये जो Brahmi भाषा है जिसका स्वरूप संस्कृत है, उससे दूर चले जा रहे हैं। वो उसके कवितावली आदि कई ग्रंथ हैं। तो कविता ग्रंथ है, कि राम जब आए, किसके पास आए हैं? उस नाविक के पास में, और कहते भैया मुझे पार कर दे। और नाविक भक्त है राम का, तो प्रत्यक्ष रूप में तो कहना नहीं चाहता कि मैं आपके पैर धोऊंगा। ये महाराज, मैं कोई ब्राह्मण तो हूँ नहीं जो मेरे पास में कई काम हो, एक नाव जिस कारण मैं जी रहा हूँ, आपने चढ़ने के लिए पैर लगाया, रोज अगर औरत बन के चली गई तो मैं तो मरूंगा ना, इसलिए मैं आपके पैर धोऊंगा। अब भक्ति दिखाने के लिए तुलसी ने क्या गंदा मार्ग लिया है, मेरी समझ में नहीं आता। हाँ? सत्य सत्य क्या आपको मालूम? वाल्मीकि रामायण आप लोग पढ़ के देखिए, ये जब आता है चित्रकूट क्या क्या नाम, अयोध्या से निकल कर राम जब पहुंचते हैं तो इसको निषाद को पता चलता है, अरे राम का इस प्रकार से राज्य से दूर कर दिया गया, मैं हूँ ना, वो निकल के आ जाता है रास्ते में और राम के पास पहुंचता है, क्या बात है। और राम और उस निषाद में ज़बरदस्त मैत्री है। क्या है? मित्रता। और मित्रता भी कैसी है कि उस निषाद को देख के राम पकड़ करके यूँ अपने गले लगा लेते हैं। वो राम के चरण नहीं छू रहा, पहले राम के गले लग रहा, और वो कहता है देख राम, तुम वहाँ से आ गया तो कोई बात नहीं, ये मेरा राज्य तेरा राज्य है। अब उसके एक नाम नहीं है कि जो ये बनकर ये स्त्री उड़ गई तो मैं क्या करूँगा। ये तुलसी में कहूँ हम कितना तोड़ मरोड़ कर अपने साहित्य को रख रहे हैं, केवल अपने किसी एक उन्माद के पीछे। कहीं भक्ति उन्माद है, कहीं बड़ा नया अर्थ दे रहा हूँ समाज को, एक बहुत मचलती चीज़, ये सब पागलपन है। तो ये जब तक दूर नहीं होगा तब तक हम लोग संस्कृत नहीं कहलाएंगे, संस्कारित नहीं कहलाएंगे, संस्कार संपन्न नहीं कहलाएंगे, आचारवान नहीं कहलाएंगे। और हमारे वेदों के विषय में सबसे प्रारंभ के व्यक्ति, हमारे सबसे बड़े व्यक्ति जो हैं स्वयंभू मनु बोल के गए कि आचारहीनम न पुनन्ति वेदाः। व्यक्ति अगर आचारहीन है, वेद उसको पवित्र नहीं करेंगे। मन गंदा गलत, और हमारे कहावत है मन चंगा तो कठौती में गंगा। तो मन को चंगा रखना, मन को पवित्र रखना, और मन की पवित्रता के विषय में मनु का एक दूसरा श्लोक है, सर्वेषामेव, वो कह रहे हैं मनु कि जितने भी जो पवित्रता के तर्क हैं उन सब में अर्थ की पवित्रता सबसे बड़ी पवित्र है। सर्वेषामेव शौचानाम अर्थ शौचम परम मतम। जितने भी शुचिता के प्रकार हो सकते हैं, शुद्धि के प्रकार हो सकते हैं, उनमें सबसे श्रेष्ठ एकमात्र प्रकार है अर्थ की पवित्रता। अर्थ का मतलब है प्रयोजन की सिद्धि, अर्थ का मतलब है उसको काम में आने वाली बाहरी उपकार की चीज़ें। तो हम अपने प्रयोजन की सिद्धि के लिए अगर झूठ बोलेंगे तो अर्थ शुद्धि नहीं, अर्थ शुद्धि नहीं है तो भगवान के दर्शन करना, माला फेरना बिल्कुल व्यर्थ है। आप हमें धोखा दे सकते हैं, भगवान को धोखा नहीं दे सकते। वो दिन रात आपके मन में बैठा ब्रह्म है, उससे सब कुछ ज्ञात है। खैर, तो इस प्रकार की उन्होंने कहा कि राज्य तेरा है, उसका नहीं, मैंने पिता से वादा किया है चौदह वर्ष में बस्ती में नहीं जाऊंगा।
चौदह वर्ष मैं वन में ही रहूँगा, तो भैया मैं अभी तेरे साथ नहीं चलूँगा, हाँ फिर देखेंगे। तो वो भी उनके साथ ही रात्रि को सोता है धरती पर, लक्ष्मण और वो। इस व्यक्ति के विषय में आगे भगवान वाल्मीकि क्या कहते हैं कि जब भरत ने देखा कि इस प्रकार मेरी माँ की वजह से और ये भयंकर स्थिति बन गई है, तो राम को लाने के लिए निकल पड़ता है। निकल पड़ता है तो रास्ते में ये स्थान फिर आता है। तो किसी आकर व्यक्ति ने बताया कि बड़ी भारी सेना लेकर के वो आ रहा, झंडा देखने से ऐसा लगता है अयोध्या के लक्षण। तब वो संभव वो निश्चित राम को एक मानव भगाया बाहर, बेटा करना चाहता है हमेशा के लिए हिस्सा खत्म, तो मारने के लिए जा रहा इतनी सेना लेकर के, चलो अपन देखते हैं। अब जो व्यक्ति अयोध्या की सेना से लड़ने के लिए तैयार हो जाता है, वो एक नाव वाला कोई सामान्य व्यक्ति है, वो उनका राजा है वो, तो वो तैयार हो जाता और उसकी एक नाव कितनी बड़ी आप कल्पना कीजिए, जिसमें पाँच सौ सैनिक अस्त्र शस्त्र लेकर बैठ सकते हैं। कितने? पाँच सौ। पाँच सौ सैनिक जहाँ अस्त्र शस्त्र लेकर बैठ जाते हैं, ऐसी कई नावों का जो धनी है, और आकर उसने सारे गंगा के उस पार को चारों तरफ उसे भर, जो नदी से नाम जा रहा और भर दिया। तो फिर उसके मन में आया ये तो हम तैयार तो हो गया, चलो देखता है क्या। तो भेजता जाता देखता, तो भरत की बात सुन के उसको बड़ा अफसोस होता है कि मैंने कितना बुरा काम किया, ये तो राम का परम भक्त है। तब फिर वो भरत को ले जा करके वही संपूर्ण आदर सत्कार वगैरह करता है और अपनी नाव से भरत के साथ आई सारी सेना को राम की तरफ पहुंचाता है। अब इतिहास को तोड़ मरोड़ करके और भक्ति के नाम पर इस प्रकार की चीज़ों को कहना यह हमारे इतिहास में बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा। इसीलिए है ना कि आज भी हम रामायण हो, महाभारत हो, भागवत हो, इन सब का पर्वों के नाम पर पाठ कर जाते हैं। मैंने चौबीस घंटे में रामायण का एक बार पाठ कर लिया, मैंने नवरात्रि कर लिया, मैंने सप्ताह कर लिया, मैंने रामायण का तीन साल का पारायण कर लिया। अरे वाह वाह वाह, एक करके किया क्या तुमने? जब तक करके नहीं किया, जो कुछ जानना है उसका नाम है ज्ञान, और ज्ञान की सार्थकता है विज्ञान में, और विज्ञान का अर्थ है करना। तो हम बिना किए और केवल इस संस्कृत के गुण गाते रहते हैं और संस्कृत की उस वास्तविकता को न समझ करके संस्कृत के विरुद्ध नाना प्रकार के काम करते जा रहे हैं। मैं कह रहा हूँ भारत का एक एक व्यक्ति संस्कृत अर्थात हमारी जो Brahmi भाषा उसको आनी चाहिए। कम से कम प्रारंभिक दस वर्ष जो हैं, जिस पर अपन आजकल कुछ नाम में हमारे ज़माने में मैट्रिक कहलाती थी, फिर कुछ टेंथ क्या सीनियर सेकेंडरी कहलाती है, सेकेंडरी कहलाती है। तो ये इतने समय तक अगर हम संस्कृत पढ़ाएँ, संस्कृत साहित्य से उनका परिचय कराएं, संस्कृत उनको तुम्हारा प्राण है ये उनको बताएं, तो हम उस संस्कृत के माध्यम से उस ब्रह्म शक्ति Brahmi के स्वरूप को अच्छे प्रकार से समझ जाएंगे और दिन रात उसी Brahmi का पालन करते हुए हम अपने विश्व के सारे कष्टों से ऊपर उठ करके ईश्वर तक प्राप्त कर सकें। आपको एक छोटी सी बात बताऊँ भगवान कृष्ण के विषय में। किसके विषय में? कृष्ण के विषय में। भीष्म शरशैया पर पड़े हुए हैं, इधर युधिष्ठिर को राज्य मिल चुका है। राज्य के दूसरे दिन ही सुबह युधिष्ठिर, कृष्ण वहीं थे, उनके से मिलने के लिए, दर्शन करने के लिए जाता। वो देखता कृष्ण ध्यान में है। युधिष्ठिर के मन में था भले ही हमारा जो है मामा का बेटा भाई है, पर यह तो एक ईश्वरीय शक्ति है, ये किसका ध्यान कर रहा होगा। युधिष्ठिर जैसे महान व्यक्ति से नहीं रहा गया। उसने दो तीन बार कृष्ण से पूछा, अरे आप किसका ध्यान कर रहे हो, किसका ध्यान कर रहे हो? वो कृष्ण बोले नहीं। जब उनका ध्यान पूरा हो गया होगा कुछ भी, तब बोले हाँ भाई क्या बात है। अरे ये बात कहनी पहले मुझे अब तुम क्या कर रहे थे? अरे कि वो जो भीष्म है उन्होंने मुझे याद किया तो मैं उसके पास चला गया था। यानी भीष्म ऐसा महान व्यक्ति है कि जिसके पास कृष्ण मिलने चले गए ध्यान में, और उसको ये बात कहकर उन्होंने एकदम से बात आगे बढ़ाते कहते हैं, अरे युधिष्ठिर एक काम कर, ये भीष्म मर जाए उसके पहले पहले तो उसके पास जा और उससे ज्ञान मांग। क्या मांग? ज्ञान। जो कुछ भीष्म जानता है संसार में दूसरा कोई नहीं जानता। ये कृष्ण के शब्द हैं। और उनका एक वाक्य है, ज्ञानान्यस्तं गमिष्यन्ति तस्मिन् याते पितामहे। उस पितामह ब्रह्मा के याते इस दुनिया से चले जाने पर ज्ञानानि संपूर्ण ज्ञान अस्तम गमिष्यन्ति, अस्त हो जाएंगे, लुप्त हो जाएंगे। अब आप सोचिए, क्षत्रिय जिसकी ज़िंदगी लड़ने झगड़ने में बीती है, अनेक युद्धों में अकेला अकेला बड़ी बड़ी सेनाओं को एकदम से चैलेंज कर देता है, और उसके लिए कहा जा रहा है कि उसके खत्म हो जाने पर ज्ञान नष्ट। तो आप बहुत समय पहले ययाति वाला परिचय और आज पाँच हज़ार वर्ष पूर्व ही भीष्म का परिचय। तो युधिष्ठिर की इस बात युधिष्ठिर स्वीकार करते हैं, कृष्ण इतने जल्दबाज हैं कि उनको संतोष नहीं होता, पकड़ा बैठा युद्ध यज्ञ चल, और ले गए भीष्म के पास और प्रणाम कर कर आकर के जो बड़ा ठीक है कि युधिष्ठिर बोले कि मैं आपसे कुछ सीखना चाह रहा हूँ। अरे पागल, कृष्ण है ना, <laughs> मुझसे क्या सीखेगा? कृष्ण ने कहा देखो मैं काम करवाना चाह रहा हूँ और सभी लोग काम करें, ये मेरी प्रवृत्ति है। तुम जो ये शरशैया पर पड़े हो कर नहीं पाओगे ये मुझे मालूम है। जब दस दिन निकल गए, युद्ध अट्ठारह दिन हुआ था, कितने दिन? अट्ठारह दिन। और दसवें दिन भीष्म गिर पड़े थे, तो नौ दिन बाकी थे ना, आज दसवां दिन है। इस दसवें दिन तक तुम हमसे सब बातचीत कर रहे हो, करा रहे हो, कष्ट नहीं है, तो उसके उपदेश में कष्ट क्यों होगा? जहाँ तक तुम्हारी स्मृति का प्रश्न है, सब कुछ ठीक है। कौन सा शास्त्र जो तुम्हारे सुन शरीर में मैं हूँ ना, तुम्हें उपदेश देना। तो कृष्ण के इतने कहने पर भीष्म ने स्वीकार कर लिया। उसके दूसरे दिन से ही भीष्म खास खास व्यक्तियों लेकर, ताकि भीड़ न हो, और आते हैं। पूरा का पूरा महाभारत का शांति पर्व और अनुशासन पर्व भीष्म के उपदेश से भरा पड़ा। संसार का ऐसा कोई विषय नहीं है जिसको उसमें खुल खोल कर व्याख्या करके नहीं बताया गया हो। क्या हमने कभी देखा उसको? हमारे पूर्वजों की इस तरह को ना लोभात्वज्ञान राम गता, हमारे लोभ है, अरे यहाँ करेंगे इसकी अपेक्षा दो पैसे ज़्यादा कमाएंगे ना। बच्चे को भी खिलाना कभी कभी उनको ना पसंद लगता है, उधर देर हो रही है, अगर कहीं किसी प्रकार का जुर्माना हो गया तो पाँच सात दिन बैठ बैठ और रोजा छोड़ जाएंगे। आखिर में कहाँ है वो जा रहे हैं और किस लिए है? तो यहाँ भारतीय वांग्मय में केवल दो शब्द आपको मैं बता रहा हूँ जिनका हम सुन लीजिए और फिर पता चल जाएगा कि Brahmi भाषा क्या है। ये आप लोगों ने याज्ञवल्क्य का नाम तो खूब सुना होगा। याज्ञवल्क्य वो ऋषि हैं जिन्होंने वेद के नए मंत्र सूर्य से प्राप्त किए हैं। याज्ञवल्क्य वो ऋषि हैं जिन्होंने यजुर्वेद पर ज़बरदस्त व्याख्या की है। और याज्ञवल्क्य वो ऋषि हैं जिनके यजुर्वेद की व्याख्या को पंद्रह छात्रों ने सुना है। कितने छात्रों ने? पंद्रह। उन पंद्रह छात्रों ने अपने अपने द्वारा पूरे सुने हुए उनके उपदेश को पुस्तकाकार बना लिया। तो पंद्रह पुस्तकें एक ही नाम है, शतपथ ब्राह्मण। क्या नाम है? शतपथ ब्राह्मण। ये याज्ञवल्क्य का उपदेश है, पंद्रह शिष्यों को है, पंद्रह प्रतियां तैयार हो गई और सौभाग्य से हमें दो प्रतियां प्राप्त है, एक काण्व वेद की और एक माध्यन्दिनी वेद की। और इन दोनों प्रतियों को मिलाते हैं तो ऐसा लगता है वास्तव में जैसे कोई एक व्यक्ति बोल रहा हो। इसका मतलब दोनों शिष्यों ने जो जिसका कर्म महिला नाम है और जिसका कर्म नाम है, वो दोनों के दोनों और ऐसा लगता है कि जैसे अपनी स्मृति से याज्ञवल्क्य के उपदेश को ज्यों का त्यों अंदर ले चुके और वो पुस्तककार लेकर आए। एक वो स्थिति थी जहाँ इस प्रकार की स्थिति होती थी। तो मरते मरते भी भीष्म जिस प्रकार को उपदेश दे गए, अब आप सोचिए उसको देखते हैं, राम को देखते हैं। राम के लिए कहा गया है वेद वेदांग तत्वज्ञ धनुर्वेदे च निष्ठित। अरे ये वेद और वेदांग उनका महापंडित है और धनुर्वेद में अत्यंत निपुण है और वो भी राजा ही है। अब राम के भक्त हनुमान के लिए सुनो। हनुमान क्या करते हैं कि जब पहली बार राम के सामने आते हैं, आपको लोगों को मालूम है, सामान्य कथा है कि बाली के डर से सुग्रीव उसे ऋषिमुख पर्वत पर रहता है और उसे भय है कि बाली किसी को मारने के लिए भेज न दे। जब इन दोनों को वो अपनी तरफ आते देखता पर्वत की ओर तो डर जाता है और हनुमान कहते हैं जल्दी जा, मालूम पड़े लोग कौन है, कहीं बाली के भेजे तो नहीं है, नहीं अपन दूसरे ढंग से रक्षा करें, और बाली के भेजे नहीं है तो इनको अपन मैत्री कर लें। तो हनुमान आकर जो बातचीत करते कराते हैं, जो कुछ भी हनुमान को है ना कहते हैं, हनुमान का वचन पूरा होने पर, क्या वचन पूरा होने पर राम लक्ष्मण को क्या कहते हैं सुन लो। राम के शब्द हैं जो वाल्मीकि ने जो कि त्यों काव्य का रूप लेकर दे दिया। नानृग्वेद विनीतस्य ना यजुर्वेद धारण ना सामवेद विदुष शक्यमेवं प्रभाषितुम। लक्ष्मण इस व्यक्ति ने जिस प्रकार से जिस भाषा में बातचीत किया, जो ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद इनका ज्ञाता नहीं है, वह इस प्रकार की भाषा बोल ही नहीं सकता। सीधे साधे शब्दों में क्या कहें कि वेद की भाषा में हमसे बातचीत कर रहा। वेद का एक नाम है ब्रह्म, तो वेद भाषा, ब्रह्म भाषा अर्थात ब्राह्मणी, एक अर्थ हो गया। और ये बोल रहा था वस्तुतः लोग जिस भाषा में बोल रहे हैं उसी में, पर उसकी भाषा में जिस प्रकार का हनुमान जी का चिंतन था कि रावण जैसी द्विजाति जैसी भाषा बोलूँगा तो सीता डर जाएगी, तो हनुमान के एक एक शब्द में जैसे वेद टपक रहा हूँ। तो ऐसे श्रेष्ठ हनुमान जैसे व्यक्ति के लिए जो शब्द कहे गए वही शब्द राम को आगे जा कर के अगस्त्य मुनि ने कहा। राम का राज्याभिषेक हो गया। उस राज्याभिषेक में क्योंकि रावण जैसे दुष्ट को मारकर राम ने त्रिलोकी को बड़ा एक आश्वासन दिया है, तो अगस्त्य मुनि सैकड़ों मुनियों के साथ उनको बधाई देने के लिए आते हैं राज्याभिषेक के। उस वक्त राज्याभिषेक तो हो जाता है, बैठे तो राम प्रणाम करके कहते हैं भगवान मुझे ये बताओ कि ये रावण इत्यादि महावीर कैसे बने, क्या थे मुझे। तो पूरा का पूरा रावण आदि के वंश का, वानरों के वंश का वर्णन अगस्त्य करते हैं राम के सामने। उसमें जब समाप्त उनका ये हनुमान के आधार पर होता है, जब अगस्त्य पूरा कर लेते हैं तो अब कहते हैं वो देख कि कौन सा ऐसा शास्त्र है जिसमें हनुमान निपुण नहीं है, पर राम अब ब्रह्मा भविष्यत प्रसादात, तेरे पास बैठ करके ब्रह्मा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ब्रह्मा हो जाएगा। अभी कितनी मज़ेदार बात है कि हम लोग कितने अज्ञानी हैं और संस्कृत के बड़े बड़े ग्रंथ पढ़ जाते हैं, पढ़ते नहीं। वहाँ ब्रह्मा का अर्थ क्या है?
ये अंतिम बात है जिसको अपन समाप्त करेंगे कि एक यज्ञ पूरा करने के लिए चार व्यक्ति हुआ करते हैं। उस यज्ञ पूरा करने वाले व्यक्ति को सामूहिक रूप से कहते हैं ऋत्विज। क्या बोलते हैं? ऋत्विज। उन ऋत्विज के चार रूप हैं। जिसका ऋग्वेद से संबंध है वो होता है, जिसका यजुर्वेद से संबंध है वो अध्वर्यु है, जिसका सामवेद से संबंध है वो उद्गाता है, और जिसका अथर्ववेद से संबंध है वो ब्रह्मा है। तो तीनों व्यक्ति अपने अपने वेद के आधार पर यज्ञ करवा रहे हैं, पर अगर उनसे किसी प्रकार की भूल रह गई हो, किसी प्रकार की गलती हो गई हो, तो ब्रह्मा वहीं पर उस गलती को सुधार करके उस यज्ञ को नष्ट होने से बचा लेता है और फिर आगे बढ़ाता है। उस पद को बहुत बड़ा माना जाता है, क्योंकि ब्रह्मा दो ही है। इधर यज्ञ की पूर्ति करने पर ज्ञान विज्ञान की रक्षा करना, उधर विश्व की पूर्ति करके ब्रह्मा। तो ब्रह्मा अब हमारे टीकाकार रामायण रामायण का अनुवाद वगैरह करने करने वाले लोग कर देते हैं कि देखो राम, अब अगले जन्म में यह तुम्हारी मेहरबानी से ब्रह्मा हो जाएगा। यानी कहाँ ब्रह्मा का अर्थ क्या था और कहाँ ब्रह्मा हो जाएगा। तो छोटी छोटी बातों में हम लोग इस प्रकार त्रुटि कर जा रहे हैं, तो हम कहाँ से रामायण महाभारत आदि को समझेंगे। तो इसके लिए इस ब्राह्मी भाषा को आरंभ से अंत तक लेकर के जिस प्रकार से हमें पढ़ना चाहिए, तभी जाकर हमारी संस्कृति की, अपने स्वरूप की, अपने धर्म की, अपने राष्ट्र की और अपने मनुष्य के जन्म की, क्योंकि आप जानते हैं अपना जन्म चार पुरुषार्थों को लेकर होता है। कौन कौन से? धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। तो धर्म, अर्थ, काम तक तो तीन हमारे रोज पीछे पड़े रहते हैं। कभी हमने मोक्ष की बात की? कभी सोचा उसके लिए भी? और जब तक धर्म, अर्थ, काम में लगे रहे, मोक्ष का नाम भी नहीं लेंगे, हजारों जन्म होते रहेंगे, नष्ट होते रहेंगे, होते रहेंगे ना। परंतु ब्राह्मण का अर्थ वही है, ब्रह्म जानाति ब्राह्मण। जो ब्रह्म को जान लेता है वो ब्राह्मण हो जाता है। ब्रह्म को जान लेना क्या हो जाता है? ब्राह्मण ही होता है। उसको जानने पर वही हो जाता है। तो और ये संसार में भी घटता है। तो उस ब्राह्मण की प्रशंसा जब इतनी जगह होती है तो लोगों को बड़ा अटपटा सा लगता है। ऐसी ही बात याज्ञवल्क्य, जिसकी बात मैंने चर्चा शुरू की, उसकी पत्नी को लगी। उसकी पत्नी ने कहा, मुझे बताओ तुम, ये ब्राह्मण क्या है? ब्राह्मण क्या है? यानी हुआ क्या था कि याज्ञवल्क्य को भी संन्यास लेना था, घर छोड़ के जा रहा, तो अपनी पत्नी से, दो पत्नियां थी, एक का नाम मैत्री, एक का नाम कात्यायनी। तो मैत्री को पुकारता कि अरे मैत्री तू इधर आ, इस कात्यायनी के साथ तेरा फैसला कर दूँ ताकि कोई झगड़ा ना हो। तो कात्यायनी को बेचारी दुनियादारी का मामला, उसे भी कोई ऐसी बात नहीं थी, पर मैत्री से दुनियादारी से बहुत ऊपर उठ चुकी थी। तो उसने बैठी बैठ कर कहा कि मुझे एक बात बताओ क्या, कि जो कुछ तुम ये फैसला करके जाओगे उससे मुझे क्या मिलेगा, ये मिलेगा, ये मिलेगा। उसने पचास प्रश्न कर लिया, उन्हें कुछ भी नहीं मिलेगा। तो फिर मुझे मुझे, मुझे वो बताओ जिससे मिलेगा। तो वहाँ पर ये अंतिम वाक्य है, और याज्ञवल्क्य ने बड़े सुंदर ढंग से कहा उस ग्रंथ में कि देखो, जो व्यक्ति उस ब्रह्म नाम के अक्षर तत्व को जानकर, ब्राह्मण ने कहा, जो व्यक्ति ब्रह्म नाम के इस अक्षर तत्व को जान करके इस दुनिया से जाता है वह है ब्राह्मण। ब्राह्मण की क्या परिभाषा इसने दी है याज्ञवल्क्य ने। और हे क्या नाम मैत्रेयी, जो इसको नहीं जान के जाता है वह है कृपण। क्या है? <coughs> तो दो शब्द एक दूसरे विरोधी है। ब्राह्मण का विरोधी क्या हो गया? कृपण। जो ब्रह्म को जानकर दुनिया से जाएगा वो है ब्राह्मण, अर्थात ब्रह्म हो चुका। और जो ब्रह्म को जाने भी नहीं चला गया वो कृपण है। अब कृपण अपन जानते किसको बोलते हैं? कंजूस को। कंजूस कौन होता है? जिसके पास सब कुछ है फिर दुखी है, खर्च हो जाएगा, खर्च हो जाएगा, खर्च हो जाएगा। अरे पगले, ये धन है किसके लिए और क्या है ये सोच पर। तो ठीक कंजूस अर्थ याद दिलाने वाला मेरी दृष्टि में वो है शूद्र, कि आपको विकास करने की पूरी शक्ति देकर धरती पर भेजा गया है और तुमने अपनी शूद्रता का उपयोग क्यों नहीं किया? पहला स्टेप था दूसरा जन्म, वही नहीं पहुंचे, तीसरे चौथे तक कहाँ जाओगे? तो वस्तुतः ब्रह्म का ज्ञान करके जाना यही सारे जन्म की सफलता है और यही संपूर्ण विश्व के प्राणियों के लिए ब्राह्मणत्व है। और अगर कोई ऐसा नहीं कर पाता, इन तीन में ही फंसा रह जाता, चौथा अर्थ जो है मोक्ष उसको भूल जाता है, तो वो है कृपण। कृपण तब है जो वो शूद्र है। अगर शूद्र नहीं, क्योंकि भगवान को हम कह देंगे तूने शक्ति देख रही नहीं भैया, पर भगवान का नहीं मंत्र एक काम पहले कर दिया, जन्म के वक्त तुम सबको बराबर शक्ति दिया और वो शक्ति है शुद्धता। अब तुमने अलग अलग प्रकार के जो बल हैं उन बलों को जब और आगे बढ़ाओ, मेरा कहाँ दोष है? तो शूद्र और ब्राह्मण दोनों शब्द मनुष्य की परिपूर्णता को बताने वाले हैं। उनको हम अगर लोभ न करें और समझने की चेष्टा करें, वांग्मय का अध्ययन करें, चरित्र क्या है उसको देखें, आचार क्या है उसको देखें, वेद क्या है क्या देखें, इतिहास क्या है उसको देखें, इसमें बहुत है। पर हम इन सबको भूल गए तो हम संस्कृत को भी भूल गए। तो जैसा कि उसने कहा, क्या नाम भृगु मुनि ने, कि लोभात् प्रज्ञानताम गता, हम लोभ करने लगे और ब्राह्मी भाषा से दूर होते चले गए। और ब्राह्मी भाषा संस्कृत बन के नहीं, पर आज हमारे संस्कृत बन के भी नहीं, वो असंस्कृत हो गई। कितना ही जप कर लो, एक सौ आठ जप कर लो, एक हज़ार माला जप कर लो, और कुछ नहीं तो हाँ किताब पर लिखते ही चले जाओ नाम। अरे एक सौ आठ कॉपियाँ तुमने भर दी राम नाम से, तो क्या तुम मुक्त हो जाओगे? तो ये सारी चीज़ें जब तक हम नहीं सोचेंगे, इन सब का प्रत्यक्ष ज्ञान करना हमारे, क्योंकि यह संस्कृत हमारे देश में आज से नौवीं शताब्दी पूर्व तक प्राय परिवारों के बीच में बोलचाल में रही है। तो एक हज़ार वर्ष हुआ है, उसको हमने स्तर भुला दिया। तो हम उस स्थिति में न जाएं और संस्कृत के वास्तविक स्वरूप को ब्राह्मी भाषा के रूप में लेकर चलें तो निश्चित है।